नमस्कार, आप देख रहे हैं total news. मैं हूँ आपके साथ कंचन शर्मा। बड़ी खबर का रुख कर रहे हैं। आज से छात्रों के लिए शुरू की गई है मनोवैज्ञानिक परामर्श। ये बड़ी पहल है। दसवीं और बारहवीं के छात्रों और अभिभावकों के लिए ये सुविधा शुरू की गई है। खासतौर पर सीबीएसई ने विद्यार्थियों के लिए आज से इसको शुरू कर दिया है। जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए शुरू की गई है। परामर्श ले सकते हैं अभिभावकों के लिए। मुफ्त आईवीआरसी सुविधा 24 घंटे उपलब्ध रहेगी और तनाव दूर करने के लिए शेयर किया गया है टोल फ्री नंबर। आ, इसी के साथ साथ आपको ये बता दें कि प्रैक्टिकल 1 जनवरी और थ्योरी की जो परीक्षाएँ हैं वो 15 फरवरी से शुरू हो जाएँगी। हम ज्यादातर ये महसूस करते हैं कि जब एग्जाम्स पास आते हैं, जब परीक्षाएँ होती हैं तो उसकी वजह से बच्चे या स्टूडेंट्स बहुत ज्यादा प्रेशर में आ जाते हैं और तनाव की स्थिति ज्यादा बन जाती है। तो इसीलिए आपको आप, आपको बता दें कि आज से छात्रों यानी स्टूडेंट्स के लिए शुरू की गई है ये मनोवैज्ञानिक परामर्श। जो तनाव है उसको दूर करने के लिए परामर्श ले सकते हैं दसवीं और बारहवीं के जो छात्र हैं, और साथ ही अभिभावकों के लिए भी ये सुविधा शुरू की गई है खासतौर पर। अब सीबीएसई ने विद्यार्थियों के लिए आज से ही इसको शुरू कर दिया है। आज से ही परामर्श ले सकते हैं, पेरेंट्स भी परामर्श ले सकते हैं, साथ ही जो तैयारी कर रहे हैं, जो पढ़ाई कर रहे हैं, जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी खास तौर पर ये शुरू की गई है। अभिभावकों के लिए ये मुफ्त आईवीआरसी सुविधा 24 घंटे यहाँ पर उपलब्ध रहेगी, अवेलेबल रहेगी। तनाव दूर करने के लिए एक टोल फ्री नंबर भी बाकायदा शेयर किया गया है जिस पर आप कॉल कर सकते हैं। और दूसरी चीज ये है कि प्रैक्टिकल 1 जनवरी और थ्योरी जो है, थ्योरी की जो परीक्षाएँ होंगी वो 15 फरवरी से शुरू होंगी। इस पर ज्यादा जानकारी के लिए रिया हमारी सहयोगी जुड़ चुकी हैं, ज्यादा जानकारी वही देंगे। रिया, सबसे पहले तो आपको नववर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। लेकिन और दूसरी चीज ये भी है कि आज जो छात्रों के लिए ये मनोवैज्ञानिक परामर्श की जो बात सामने आ रही है, इसमें क्या कुछ है, कैसे परामर्श ले सकते हैं, वो सब दर्शकों को बताएँ।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया। जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि आज नया साल का अवसर है और कई सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनमें कि महत्वपूर्ण बदलाव किया जा रहा है और कहीं ना कहीं पर तमाम जो सुविधाएँ हैं वो भी नए अवसर के रूप में आज से शुरू हो रही हैं।
हम्म।
इसी कड़ी में अगर देखें तो सीबीएसई के माध्यम से जो नई योजना है वो कहीं ना कहीं पर शिक्षकों के लिए और उसी के साथ में जो अभिभावक हैं, जो छात्र हैं, उनके लिए शुरू की गई है, जिसमें ये बताया जा रहा है कि मनोवैज्ञानिक परामर्श की जो सुविधा है इस वक्त सीबीएसई के माध्यम से अब आज से आज से शुरू होगी, जिसमें कि दसवीं और बारहवीं क्लास के जो बच्चे हैं वो मनोवैज्ञानिक परामर्श ले सकेंगे।
हम्म।
यानी कि मनोवैज्ञानिक का मतलब है कि तनावपूर्ण जो स्थिति होती है छात्रों के बीच में और अभिभावकों के बीच में और उसके अलावा जो शिक्षक है उनके भी बीच में कहीं ना कहीं पर परीक्षाओं के दौरान पर इसमें वो कहीं ना कहीं पर महत्वपूर्ण सुविधा निभाते नजर आएँगे।
हम्म।
आपको बता दूँ कि जो ये सुविधा है वो आईआरसी के माध्यम से है, जिसमें कि टोल फ्री नंबर भी जारी किया गया है और साथ ही में सीबीएसई की जो वेबसाइट है वो भी उपलब्ध होगी। टोल फ्री नंबर में बताया गया है कि one eight double zero one one eight double zero four, ये जो टोल फ्री नंबर है इसको लागू किया गया है, बनाकर तैयार किया गया है, जिसपे कि 24 घंटे जो सुविधाएं हैं वो होंगी। हालांकि अगर दिनों की बात करें तो सोमवार से लेकर शनिवार तक का जो दिन है वो तय किया गया है, जिसमें कि तमाम मनोवैज्ञानिक जो होंगे वो इन सुविधाओं को देंगे। यानी कि अगर किसी तरीके का तनाव होता है या परीक्षा को लेकर जानकारियां हासिल करनी है, यहां तक कि सिलेबस को लेकर भी अगर कोई जानकारी हासिल करनी है, क्योंकि हम देखते हैं कि जब परीक्षा का समय होता है तो ऐसे में परीक्षा के बारे में जानने के अलावा जो मार्गदर्शन होता है वो भी कहीं ना कहीं पर बच्चों को चाहिए होता है। कई सारी ऐसी चीजें होती हैं जो अंतिम पड़ाव पर छात्रों को नहीं पता चल पाती हैं, तो ऐसे में टीचरों से कनेक्टिविटी हालांकि बेहद कम हो पाती है, तो ऐसे में जो वेबसाइट है और उसी के साथ में जो टोल फ्री नंबर है इस पर जाकर तमाम मनोवैज्ञानिक भी होंगे और साथ ही में जो टीचर्स होंगे उनकी भी मौजूदगी होगी, जिससे कि तमाम जानकारियां एग्जाम से संबंधित जो छात्र होंगे वो ले सकते हैं।
हम्म हम्म जी जी। हम्म हम्म जी।
यहाँ की यहाँ तक कि जो अभिभावक हैं और उसके अलावा जो शिक्षक हैं खुद वो भी ले सकते हैं।
हम्म हम्म
हालांकि जानकारी में ये बताया गया है कि इसमें तकरीबन भारत से बावन बावन जो मनोवैज्ञानिक हैं उनको सम्मिलित किया गया है।
ठीक
इसके अलावा तेरह परा, परामर्शदाता है जिनको कि कुवैत से लिया गया है, बाकी नेपाल, जापान और इसके अलावा ओमान और संयुक्त अरब अमीरात यानी कि दुबई, ये तमाम ऐसी जगह हैं जहां से जो मनोवैज्ञानिक हैं वो इस पूरे परामर्श में शामिल होंगे। और देखिए ये पहली बार ऐसा देखने को मिल रहा है कि जब सीबीएसई के माध्यम से इस तरीके की कोई योजना निकालकर सामने रखी गई है, जिसका पूरा पूरा इस्तेमाल जो है सीबीएसई बोर्ड के दौरान या फिर आप कहें कि परीक्षाओं के दौरान, चाहे दसवीं के छात्र हों, बारहवीं के छात्र हों, साथ ही में जो शिक्षक हैं और उसके अलावा जो अभिभावक हैं वो भी पूरा फायदा उठा सकते हैं।
ठीक है। हम्म हम्म लेकिन रिया, जी। ठीक है।
यानी कि तनावपूर्ण मुक्त जो एग्जाम है अब वो आसानी से दिए जा सकते हैं।
लेकिन रिया, इसकी जरूरत महसूस क्यों हुई? ये एक अच्छी पहल है और जो मनोस्थिति है वो समझने के बाद में एक अच्छा परामर्श दिया जा सकेगा, लेकिन ऐसा क्यों लगा? क्या लगता है आपको कि इसकी जरूरत क्यों पड़ी होगी?
जी बिल्कुल, देखिए अगर मनोवैज्ञानिक परामर्श के बारे में बात करेंगे कि इसकी ज़रूरत आखिर क्यों आन पड़ती है और इसका महत्व अगर किस तरीके से हम देखें, क्योंकि हम देखते हैं कि हमेशा जब परीक्षाएं नज़दीक होती हैं तो ऐसे में छात्रों के कहीं ना कहीं पर छात्रों पर काफ़ी ज़्यादा दबाव होता है अच्छे मार्क्स लाने का।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
उसके अलावा सिलेबस उसमें भी कई सारी जो कार्य होती हैं वो उनको छात्रों को कहीं ना कहीं पर एंड टाइम पर पता चलती हैं। तो ऐसे में कई बार होता है कि वो अपने टीचर्स से नहीं मिल पाते हैं, उनसे कनेक्टिविटी नहीं हो पाती है और सिलेबस में क्या कुछ नया है।
हम्म।
और कई बार ऐसा भी होता है जैसे हमने देखा है कि टेंथ क्लास के बोर्ड होते हैं या फिर ट्वेल्थ क्लास के बोर्ड होते हैं, वो कहीं ना कहीं पर एक पहली सीढ़ी होती है बोर्ड की। तो ऐसे में तमाम जानकारी जो है वो छात्रों को पहले से नहीं होती है, तो इसकी तमाम जानकारियां और डिटेल्स जो हैं अब वो वेबसाइट पर आप ले, बच्चे जो है वो ले सकेंगे। और उसके अलावा जो तनाव उनके बीच में नंबर अच्छे लाने का होता है, उसके अलावा पढ़ाई का बर्डन बहुत ज़्यादा होता है, तो वो कहीं ना कहीं पर इसके माध्यम से दूर होगा।
हाँ।
तो ऐसे में तनावपूर्ण आप कह सकते हैं कि जो परीक्षाएं हैं अब वो छात्र दे सकते हैं, क्योंकि देखिए सीबीएसई इस वक्त कई सारी जो बारीकियां हैं उन पर नज़र बनाए हुए है और कई सारी इसी तरीके की जो योजनाएं हैं उनको लेकर आ रहा है। और उन्होंने इस ज़रूरत को एहसास किया, यानी कि उनको ऐसा लगा कि छात्रों के बीच में वाकई में जब परीक्षाएं होती हैं तो तनावपूर्ण स्थिति जो है वो पैदा हो जाती है और जब भी छात्र जो है वो ज़्यादा संख्या में शिक्षकों से जुड़ते हैं और उसी के अलावा अभिभावकों के अपने चिंतन के बारे में बताते हैं, तो ऐसे में अभिभावक भी चिंतित होते हैं, शिक्षक भी चिंतित होते हैं, तो कहीं ना कहीं पर इस तनाव को दूर करने के लिए ऐसी व्यवस्था होनी चाहिए।
जी। हम्म। हम्म हम्म।
उसी कड़ी में इस कदम को उठाया गया है।
बिल्कुल रिया, और आपने एक महत्वपूर्ण जानकारी और भी दी है कि सोमवार से शनिवार तक आप कभी भी परामर्श ले सकते हैं, लेकिन इसका क्या समय, क्योंकि एक टोल फ्री नंबर जो आप बता रही हैं उस पर अगर कॉल करेंगे तो क्या समय रखा गया है कि किस समय से किस समय के बीच में जो स्टूडेंट्स हैं या अभिभावक हैं, पेरेंट्स हैं, वो कॉल कर सकते हैं, जरा वो भी दर्शकों को बता दें।
जी देखिए, टोल फ्री नंबर के साथ साथ वेबसाइट पर जाकर इसकी जो पूरी तमाम जानकारियां हैं वो ले सकते हैं, यानी कि मनोवैज्ञानिकों से जुड़ा जा सकता है।
हम्म हम्म। हम्म।
जो समय बताया गया है वो तकरीबन सुबह साढ़े नौ बजे से लेकर शाम साढ़े पाँच बजे तक का है।
हम्म।
इसके अलावा अगर दिन की बात करें तो सोमवार से लेकर शनिवार तक जो ये सुविधाएं हैं वो दी जाएंगी।
हम्म।
और सबसे बड़ी बात यह है कि ये सुविधाएं पूरी तरीके से मुफ्त है। तो ऐसे में अगर अभिभावक चाहें और उसके अलावा जो छात्र हैं वो चाहें तो इस जो सुविधा है, जो ये नई सुविधा है, एक नई पहल है, इसका पूरी तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं।
अब इस पूरी प्रक्रिया को लेकर के जो ये घोषणा की गई है, बड़ी घोषणा हुई है रिया, इसको लेकर के स्टूडेंट्स क्या कह रहे हैं, स्टूडेंट्स का क्या कहना है, वो इसमें कितनी सहूलियत मान रहे हैं?
जी बिल्कुल, देखिए हालांकि आज से ही क्योंकि नया साल का अवसर है और नए साल के मौके पर हम देखते हैं कि बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो बदली जाती है, उनमें परिवर्तन होता है और कई चीज़ों में मुनाफा भी देखने को मिलता है, लेकिन कई चीज़ें परामर्श से थोड़ी अलग होती हैं।
हम्म हम्म।
लेकिन अगर बात करें कि इस पर बच्चों का किस तरीके से असर है, हालांकि आज से ही इसकी पहल हुई है, शुरुआत हुई है, तो आज से ही कहा जा सकता है कि बच्चे अब इससे जुड़ेंगे। और ये बेहद ज़रूरी है कि सीबीएसई ने अगर इस योजना को शुरू किया है तो ये एक एक छात्र के बीच में जाए और उसकी जानकारियां उनको प्राप्त हो, क्योंकि अभी इसकी जानकारी ज़्यादातर बच्चों को, छात्रों को नहीं दी गई है, नहीं मिल पाई है। तो ऐसे में ट्रायल किस तरीके का है और क्या इसको कितना अपनाया जा रहा है, हालांकि वो बाद में ही पता चल पाएगा, लेकिन कहीं ना कहीं पर इस पहल से ये जरूर लगता है कि ये काफ़ी मददगार भी होगी और सहायता भी प्रदान करेगी।
ठीक है। हम्म हम्म। बिल्कुल, चलिए बहुत बहुत शुक्रिया रिया तमाम जानकारी के लिए।